स्वागत है आप सभी का TarunIndiaInstitute के इस यूट्यूब चैनल में, जहां हम लोग बात करते हैं Computer और उससे जुड़ी जानकारियों के बारे में। तो अब तक हमने bihar STET के सिलेबस को कवर किया है, बहुत सारे टॉपिक्स अभी कवर हो चुके हैं, पर अभी फ़िलहाल बहुत सारा बाकी है। आज हम लोग देखने वाले हैं डिजिटल लॉजिक सेक्शन के EBCDIC। Actually यहाँ EBC होना चाहिए, पर यहाँ थोड़ी सी, अम, प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो आइए खुद को खुद से थोड़ा और बेहतर बनाते हैं। तो हमने पिछले वीडियोस में BCD देख रखा है, बाइनरी कोडेड डेसिमल, कैसे हम किसी भी बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं, अ, चार बिट के यूज़ पे, चार बिट का इस्तेमाल करके। तो EBC उसी का एक्सटेंडेड वर्जन है जो कि आठ बिट में कैरेक्टर एनकोडिंग करता है। अब इसकी ज़रूरत क्यों है हमारे सिस्टम में? तो जैसा कि हमने आस्की वैल्यू में देखा था कि जितने भी कैरेक्टर, जितने भी स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं, अ, नंबर हो या फिर कैरेक्टर्स हो कोई भी, या फिर आपका, आ, कोई भी, अ, अल्फ़ाबेट हो, ये सारी की सारी चीज़ें इसे हम computer system में नहीं रख सकते हैं, क्योंकि ये कैरेक्टर्स हैं और Computer जो है वो नंबर्स को ही स्टोर करता है। तो इसीलिए हमारे पास जैसे कि आस्की वैल्यू है कि हम किसी भी, अ, कैरेक्टर को पहले किसी नंबर में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद फिर उसे हम कन्वर्ट करते हैं बाइनरी में, तो हमारा सिस्टम उस अल्फ़ाबेटिक कैरेक्टर या फिर कोई भी अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर, किसी भी तरह का कैरेक्टर हो, उसको computer system में स्टोर कर पाता है। ठीक उसी तरह हमारा EBCDIC ये भी एनकोडिंग सिस्टम है, अ, बिल्कुल सिमिलर टू आस्की वैल्यू, वैसा ही एनकोडिंग सिस्टम है जहां पे आपको सभी कैरेक्टर और नंबर्स की एक वैल्यू एनकोड करके दी जाएगी। पहले हमारा computer system उस न्यूमेरिक वैल्यू में कन्वर्ट करेगा उस कैरेक्टर को, यानी कि कैरेक्टर को पहले एनकोड किया जाएगा EBCDIC वाले नंबर में, और उसके बाद फिर उसे कन्वर्ट किया जाएगा बाइनरी में, और फिर जब आपके पास बाइनरी है तो Computer इसको स्टोर कर सकता है। इस तरह से जैसा हमारा आस्की वैल्यू काम करता था बिल्कुल वैसा ही है। तो इसे IBM ने बनाया था और IBM के जितने भी मशीन हैं उन सब में EBCDIC का यूज़ आज भी होता है, और, अम, जितने भी पुराने सिस्टम्स हैं उसमें इसी एनकोडिंग टेक्निक का यूज़ किया जाता है। हालांकि, आ, आगे के ज़माने में आस्की वैल्यू ने सबको रिप्लेस कर लिया, क्योंकि आस्की वैल्यू ही वाइडली यूज़ होने लग गया। और ये जो हमारा EBCDIC है ये भी zero to two fifty five कैरेक्टर को एनकोड करता है टोटल आठ बिट के अंदर। तो ये छोटी सी टॉपिक है जिसमें आ, ये जो Extended binary coded decimal है, ये बीसीडी का एक्सटेंडेड वर्जन है जो आठ बिट का इस्तेमाल करता है कैरेक्टर को एनकोड करने के लिए, चाहे वो अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर हो या कोई स्पेशल कैरेक्टर हो, बिल्कुल आस्काई वैल्यू की ही तरह। पर इसका इस्तेमाल पुराने समय में यूज़ होता था आईबीएम सिस्टम्स के द्वारा, आज भी बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं है। आज सारा का सारा रिप्लेस हो चुका है आस्काई वैल्यू में, क्योंकि ये वाइडली यूज़ है और कई सारे सिस्टम्स आस्काई वैल्यू ही यूज़ करते हैं, इसलिए E B C D I C का यूज़ जो है वो बहुत ही कम होने लगा है। दोनों के दोनों सिमिलर ही हैं। तो छोटा सा ही टॉपिक था। तो अगला टॉपिक होगा हमारा ग्रे कोड और कैसे हम बाइनरी को ग्रे कोड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसी टॉपिक के साथ। खुद को खुद से बेहतर बनाते रहिए। धन्यवाद।